चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे थ्री फोर्थ कप हल्का सा गर्म दूध लिया है और चौथाई कप मैंने यहाँ पे दही लिया है और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चम्मच यहाँ पे हमने ऑयल डाला है और यहाँ पे एक चम्मच चीनी डाली है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर पाँच मिनट के लिए रखेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कप चपाती आटा लिया है और एक कप मैंने मैदा लिया है। आधा टीस्पून यहाँ पे नमक डालेंगे। एक टीस्पून यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर डाला है और आधा टीस्पून खाने वाला सोडा डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने दूध बना के रखा था, इसका सारा मिक्सचर इसमें डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा भी कर सकते हैं एक साथ भी और इसका डो के रूप में गूँथ लेंगे। ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। यहाँ हमारा आटा तैयार है। इसको बस हल्के हाथों से करना है, ढककर गीले कपड़े से इसको एक घंटे के लिए रख देंगे। एक घंटा हो चुका है, हल्का सा देख सकते हैं फूल चुका है। अब इसको हल्का सा हमें आटे को गूँथ लेना है दोबारा से और इसकी मैंने पेड़ियाँ तोड़ ली हैं और इसको नीचे की तरफ़ घुमाते हुए इस तरह से हमें लोई बना ले बनाएँगे जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो यहाँ हमने इस तरह से लोई बना ली है, सारी लोइयों को बना के रख लिया है। बाकी लोइयों को हम गीले कपड़े से ढक के रख देंगे और एक लोई उठाकर इसको हम हल्के हाथों से बेलेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा हमने धनिया पत्ती भी लगाई है और इसको बेल लेंगे। अभी इधर हमारा तवा भी गर्म हो चुका है तो यहाँ पे हमने जिस तरफ़ धनिया पत्ती लगाई है उसके उल्टे साइड में पानी लगाना है और तवे पे डाल देंगे। जब नीचे से दो मिनट सिक जाएगा तो इसको हम पलट के सेक लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितना फूला फूला हमारी तंदूरी रोटी तैयार है। तो इस तरह से घुमाते हुए सेकना है आपको और यहाँ पे ये सिक चुकी है। अब इसे पलटे की सहायता से निकाल लेंगे। इस पर आप बटर, घी किसी से भी लगा के सर्व कर सकते हैं। बहुत ही यमी तंदूरी रोटियाँ बनके तैयार हुई हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।